नमस्कार दोस्तों मैं निर्मला आज आपकी लेके आई हूँ आर्बी एसी कक्षा सेवंध की बुग के क्योशन्स इससे पहले मैंने भागवन भूगुल का अपलोड किया है ये आज भाग दो है तो चलिए देखते हैं बिना टाइम वेस्ट किये क्या क्योशन है इन्हें सौल्व करिए और कमेंट सेक्षिन में जरूर बताईए आज का पहला क्योशन है नेम्ले लिकित में से जो बास सत्य है वह है यानी कि इन में से कौन सी बास सही है वो बतानी है मनुष्य स्वभाव से ही एक सामाजिक प्राणी है आउशक्ता मनुष्य को सामाजिक प्राणी बनाती है समाज व्यक्तित्व का विकास करता है या उप्योक्त तीनों ही तो ये तीनों ही बास सही है मनुष्य स्वभाव से ही क्या होता एक स्वामाजिक प्राणी होता है बिल्कुल सही आउशक्ता मनिश को स्वामाजिक प्राणी बनाती है ये भी सही है समाज व्यक्तित्व का विकास करता है यह भी सही यानि इसका आंसर क्यों हो जाएगा द उप्योक्त टीनों अगला देखिए समाज के सदस्यों का द्रस्टी कोण और सामाजिक व्यवस्ता हैं होनी चाहिए यानि समाज के सदस्यों का द्रस्टी कोण यानि की द्रस्टी कोण यानि की नजरिया और जो सामाजिक व्यवस्ता है मैनेज्मेंटे वे कैसा होना चाहिए लोक्तांत्रिक होना चाहिए समानतावादी होना चाहिए या मानवतावादी होना चाहिए या उप्योक्त टीनों तो क्या आंसर हो जाएगा समाज के सदस्यों का जो नजरिया है वो लोकतांत्रिक भी होना चाहिए समानतावादी भी होना चाहिए और मानवतावादी भी होना चाहिए तो आंसर क्या हो जाएगा द उप्योक्त तेनों ही इसके आंसर हो जाएगे अगला देखिए लोगतंत्र बड़ावा देता है लोगतंत्र किसे बड़ावा देता है इसके option देखिए आ समानता को समानता को पिशेश अधिकारों को या भैदबाव को तो जो लोगतंत्र वो बड़ावा किसे दहेगा वो देगा समानता को किसे बड़ावा देगा समानता क तो आंसर हो जाएगा B अगला देखिए मत देने का अधिकार है मत यानि कि वोड़ देने का अधिकार किसे है अमीर को है, पुरुष को है, पड़े लिखे को है या सभी वयस्क नागरी को को है तो मत यानि कि वोड़ देने का अधिकार सबी वयस्क नागरी को को होता है तो आंसर क्या हो जागा इसका द अब सबी वयस्क नागरी कोन से होंगे वो नागरी या वो नागरी जिनकी उम्र 18 या 18 वर्ष से उपर हो उन्हें मत देने का अधिकार है वो वयस्क मत अधिकार के भागी दारे, तो इसका अंसर क्या हो जाएगा द, अगला देखिए इस्तम आ को इस्तम ब से क्या करना है, सुमेलित करना है इस्तम आ में नमबर वाने, अपने प्रतिनीदी चुने जाने का अधिकार नमबर दो, व्यवसाईवा उब्भोक की स्वतनता नमबर तीन, व्यक्ति की प्रतिस्टा और अवसर की समानता तो अपने प्रतिनीदी चुने जाने का अधिकार किसके पास होता है वो होता है राजनितिक, क्या होता है राजनितिक लोगतंत्र, तो इसका हो जाएगा स, क्या हो जाएगा प्रतिस्टा और उसर की समानता किसमें होती है तो वो होती है सामजिक लोक्तंत्र में तो आंसर क्या हो जाएगा सामजिक लोक्तंत्र यानि एक का सब दो का अ और तीन का ब इसका आंसर हो जाएगा अगला क्योशन देखे क्योशन नमबर 6 बालक का पहला शिक्षक होता है परिवार, विध्याले, माता या मित्र क्योशन क्या है बालक का पहला शिक्षक होता है कोन होता है तो सभी को पता है कोन होता है माता अब क्योशन ये भी बनता है कि बालक की जो प्रथम पार्शाला होती वो क्या होती है तो जो बालक की प्रथम पार्शाला होती वो होती है परिवार ओके तो इसका आंसर क्या था समाता अगला देखें मीरा भाई प्रसिद्ध है मीरा भाई क्यों प्रसिद्धे मीरा भाई प्रसिद्धे राजनेती के लिए शार्षन के लिए इश्वर भक्ति के लिए या इन में से कोई नहीं तो मेरा भाई क्यों प्रसिदे सभी को आंसर पता इसका तो आंसर क्या हो जाएगा स इश्वर भक्ति के लिए प्रसिद है और किसकी इश्वर भक्ति कीती उन्होंने कीती कृष्ण जी की किसकी किती कृष्ण जी की अगला देखिए Q8 शेत्रफल की द्रश्टी से राजस्तान का देश में इस्तान है यानि शेत्रफल की द्रश्टी से राजस्तान का देश में कौन सा इस्तान है पहला, दूसरा, छटा या दस्वा तो कौन सा इस्तान है तो वो हो जाएगा पहला दूसरा किसका है तो वो हो जाएगा दूसरा MP का यानि पहला किसका है राजस्तान का अगला देखिए 2011 की जन्यगर्णा की अनुसा जो राजस्तान की शाक्षर्ता है वह कितनी है 60.1% 62.1% 64.1% 6.16.1% तो 2011 की जनगन्ना की अनुसार राजस्तान की जो साक्षरता है वो है 66.1 प्रतिशत आंसर क्या हो जाएगा 26.1 प्रतिशत अब यह टोटल है क्या है टोटल है अगल आपसे इसमें महिला की पूछ ले या पूरुष की पूछ ले 52.10 परसेंट अगला देखिए क्योशन नंबर दस राजस्तान में निशुल्क एवं अनिवारी शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 लागू किया गया एक अप्रेल 2009 को एक अप्रेल 2010 को एक अप्रेल 2011 को या एक अप्रेल 2012 को तो जो निशुल्क और अधिवारी शिक्षा का अधिकार अधिनियम यानि एक तो थो था 2009 लेगिन लागू कप किया गया तो प्रेल 2010 को तो इसका अंसर क्या हो जाएगा बह एक अप्रेल 2010 अगला देखिए क्योशन नमबर 11 राजिस्तान में मेट्रो रेल शुरू हुई है मेट्रो रेल शुरू कहा हुई है वो पुछना चाहता है जोदपूर में जैपूर में उदैपूर में खोटा में तो जो मेट्रो रेल के शुरूबात हुए सबसे पहले जैपूर में हुई और अभी क्योशन बनता है कि हुई ये तो कब हुई ये तो ये हुई ये तीन जून 2015 को कब हुई ये तीन जून 2015 को अगला देखें राज जी की सरकार का सम्मेधानिक मुख्या होता है मुख्य मंतरी, प्रधान मंतरी, रास्टपती, राजजपार इसने क्या पुछा है सम्मेधानिक मुख्या होता है तो कोन होगा तो वो होगा द राज्युपाल यानि राज्य की सरकार का जो सम्मेधानिक मुख्या होता है राज्युपाल होता है तो जो भारत की सरकार यानि केंद सरकार का सम्मेधानिक मुख्या कोन होगा तो वो हो जाए राश्ट पदी तो इसका अंसर क्या है इसका अंसर हो जाएगा राज्जुपाल ओके अगला देखें राजस्तान विदान सभा की सदस्य संक्या है 250 25545 दोसो या छियासर तो कितनी है विदान सभा की सीटे तो वो है 200 कितनी है 200 अब आम मुझे कमेंट सेक्षम में बताना की र लोक सबा और राज्य सबा है इनकी कितनी सेटे हैं अगला देखिए राज्य के मद्दाता मद्दान करते हैं इस्थानी निकाय के चुनाओं में राज्य विधान सबा के चुनाओं में देश की लोक सबा के चुनाओं में या उप्यूगत तीनों में तो जो राज्य के मद्द जाता होते हैं जो इस्टेट के जो क्या है वयस के नागरिक होते हैं वो वोट किसे कर सकते हैं ये क्योशन कर रहा है तो जो इस्थानी निकाय के चुनाव होते हैं उनमें भी वोट करते हैं राज विदान सभा की चुनाव में भी वोट करते हैं देश की लोग सभा के लोग कल्यानकारी योजनाय किसे सम्मदित होती है भोजन और आवास से स्वास्त्य सुविधाओं से शिक्षा और रोजगार से या उप्युक्त सभी से जो जनता के लिए बनाई जाती है लाई जाती है तो वो क्या है भोजन और आवास से सम्मदित होती है स्वास्त्य सुवि अगला देखिए लोग कल्यानकारी योजनाएं सोरी लोग कल्यानकारी सरकार की कर्तव्यों में सम्मिली थें उपर क्या क्योशन था कि लोग कल्यानकारी योजनाएं कौन-कौन सी हो सकती है किस रूप में लाते हैं अब यह क्योशन है लोग कल्यानकारी सरकार के कर्तव्यों म तो जो सम्वित होती हैं करतव वो तीनों ही होते हैं नियोंतम जेवनिस्तर की गारंटी, शिक्षा और रोजगार, सामाजिक सुरक्षा और कल्यानकारी तो इसका आंसर भी क्या हो जाएगा द उप्युक्त सभी अगला देखिए, प्रिंट मीडिया का उधारन है, समाचार पत्र, टैलिविजन, टैलिफॉन, कम्प्यूटर, तो प्रिंट मीडिया का उधारन कौन सा है, बताईए सभी को पता होगा, कौन सा हो जाएगा, समाचार पत्र, क्या हो जाएगा, समाचार पत्र, प्रिंट मीडिय का उधारण, प्रिंट मीडिया यानि की जो चीजे छपकर आती है, तो समाचार एक छपकर आता है, इसलिए प्रिंट मीडिया का उधारण है, बाकी सबी क्या है, टेलिविजन, कंप्यूटर, टेलिफॉन, सबी क्या है, यह इलेक्ट्रोनिक मीडिया है, ओके, तांसर क्या था इसका असमाचा पत्र अगला देखिए मीडिया का उप्योग होता है केवल सरकार के लिए केवल जनता के लिए सरकार और जनता के लिए या केवल मीडिया के लोगों के लिए तो जो मीडिया यानि संचार मीडिया का मतलब क्या होता है संचार तो जो मीडिया को उप्योग होता है वो जनता के लिए भी होता है और सरकार के लिए भी होता है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सरकारों जनता के लिए अगला देखिए भारती रिजर्व बेंक की स्थापना कब हुई? 1940, 1929, 1935 या 1932 तो कब हुई ये स्थापना इसकी बताओ भारती रिजर्व बैंक, RBI की स्थापना हुई ये 1935 अगला देखियो लास्टे भारती रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर है दीपक मिश्रा, शक्ति कांदास, उर्जित पतेर या रगुराम राजन तो बर्तमान गवर्नर की बात हो लिए तो अभी को ने? तो वो है शक्ति कांदास अब आप ये बताने की कौन से नंबर के हैं? एक कौन से नंबर के हैं? आपको एक कमेंट पर बताना है तो आई होप आपको एक क्योशन अच्छे लगे होंगी और आपके लिए हैल्फ फूल भी रहे होंगी तो आप इन्हें सॉल्व करिए और मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरू करें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें थैंक यू